Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। इस वक्त मैं खड़ा हूं सतवारी के समीप एयरफोर्स स्टेशन के बाहर, जहां पर रात को करीब डेढ़ बजे कहा जा रहा है कि एक चालीस और एक बतालीस के बीच में यहां पर दो विस्फोट होते हैं। कारणों का पता लगाया जा रहा है। जी आपको बता दें कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसके अलावा बॉम्ब एस्कॉर्ट और फोरेंसिक टीम जो है यहाँ पर अंदर है। और लोकल पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो एसएसपी Jammu भी यहाँ पहुंच चुके हैं। हायर लेवल पर जो है जांच पड़ताल की जा रही है, आखिर क्या कारण है, कारणों का पता लगाया जा रहा है। सोर्सेज की माने तो सोर्सेज के अकॉर्डिंगली ड्रोन का इस्तेमाल किया गया है इन दो ब्लास्ट में। ब्लास्ट किस चीज़ के थे अभी पता नहीं लग पाया है। और डैमेज की बात करें तो कहीं ना कहीं छत जो है उसको नुकसान पहुंचा है और एक ब्लास्ट जो है वो फर्श पर हुआ है, जिसको थोड़ा सा नुकसान हम कह सकते हैं हुआ है। लेकिन जांच की जा रही है, एजेंसीज द्वारा जो है जांच पड़ताल की जा रही है, कारणों का पता लगाया जा रहा है कि क्या कोई आतंकी तंजीम इसके तार जुड़े हैं या फिर आखिर रियलिटी क्या है। इन सबको पता करने के लिए यहाँ पर हर हायर लेवल पर जो है बातचीत की जा रही है, इंक्वायरी की जा रही है, इन्वेस्टिगेशन की जा रही है, ताकि दूध का दूध क्या है, पानी का पानी क्या है और जो रियलिटी है वो आम जनता के सामने लाई जा सके। हायर लेवल पर ऑफिसर्स यहाँ पर हैं, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज यहाँ पर हैं, कारणों का पता लगाया जा रहा है। हालांकि सोर्सेज की माने तो दो व्यक्ति इंजर्ड होने की खबरें भी हैं। इन्वेस्टिगेशन यहाँ पर जारी है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज यहाँ पर आ चुकी हैं, कारणों का पता लगाया जा रहा है और देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं तार जो है वो आतंकी तंजीम के साथ तो नहीं जुड़े हुए हैं। ऑफिसर्स जो है यहाँ पर नजर आ रहा है, एयरफोर्स की टीम यहाँ पर है, मार्शल की टीम यहाँ पर है, Jammu की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं, टास्क फोर्स जो है वो यहाँ पर है। इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जा रही है और पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर किन कारणों से कहां पर जो है चूक हुई है। सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह यहां पर लगता है कि दो विस्फोट यहां पर हो जाते हैं और दूसरा ये कि यहां पर हमारे पुलिस फोर्स को कहीं ना कहीं जो है कामयाबी भी मिलती है। जी हाँ, अगर हम नरवाल क्षेत्र की बात करें तो वहां पर जिस तरह से उन्होंने दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है और उनसे गोला बारूद जो है भारी मात्रा में वो बरामद किया है, तो कहीं ना कहीं जो बड़ी वारदात को अंजाम देने वाले थे कहीं ना कहीं जो है उसको रोका गया है। कहीं ना कहीं हमारी सुरक्षा एजेंसियों को कामयाबी भी मिली है, तो कहीं ना कहीं चूक भी हुई है। पता लगाया जा रहा है यहाँ पर एयरफोर्स स्टेशन में कि किस तरह से जो है यहाँ पर विस्फोट हुआ, क्या ड्रोन के माध्यम से या फिर कोई आतंकी यहाँ से एंटर करता है। इन सब का जो है पहलुओं पर नजर रखी जा रही है, जांच की जा रही है। अगर सोर्सेज की माने तो, तो सोर्सेज का यही कहना है कि ड्रोन का इस्तेमाल किया गया है। प्रश्न ये है कि ड्रोन का अगर इस्तेमाल किया गया है तो ड्रोन को ऑपरेट कहाँ से किया जा रहा था, क्योंकि अगर हम बॉर्डर एरिया की बात करें तो बॉर्डर एरिया यहाँ पर समीप है, लेकिन 25 से 30 किलोमीटर का डिस्टेंस वहाँ पर ज़रूर है और वहाँ से अगर ऑपरेट करना वो कहीं ना कहीं जो है संभव नज़र नहीं आता। तो इसका अंदाज़ा यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो है आसपास के इलाके में आतंकियों के छुपे होने की संभावना है। इन सब चीज़ों पर भी जो है हमारी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज जो है पता लगाने की कोशिश कर रही हैं। इस वक्त हम खड़े हैं एयरफोर्स स्टेशन के बाहर, जहां पर सुबह डेढ़ बजे के करीब हम कह सकते हैं एक चालीस या एक बैतालीस का टाइम था जब दो विस्फोट होते हैं और इस वक्त अंदर कॉम्प्लेक्स में हर बड़ा अधिकारी मौजूद है। यहाँ पर जांच पड़ताल की जा रही है, आखिर क्या कारण थे और कारणों का पता लगाया जा रहा है। आप बने रहिए Excelsior News के साथ, जतिंदर नूरा के साथ रितेश गुप्ता।